बड़ा प्यारा थी हो रहा है भाई बहुत हीrica थीहोर hem स्टेट gosh law of magnetism gosh थीहोरक आपका chapter number 1 के अंदर भी है और इसके अंदर भी है हम से घ muitas law of magnetism बताओ तो आपने पढ़े लौगा तो नौरस जितना magnetic field निकल रहा होगा उतना magnetic field घोम करके south में आ भी रहा होगा yes or no, बिलकुल बात सही है तो अब ये सवाल है कि इस close loop से total magnetic flux कितनी निकली तो total magnetic flux तो ये होती है magnetic flux, अब आप कहोगे यार जितनी magnetic field lines बाहर को निकल रही है, इतनी आ भी रही है तो net magnetic flux तो zero हो गया तो किसी भी close surface के लिए है, किसी भी close surface के लिए है, total magnetic flux जो होता है, वो zero होता है it means, आपने देखा होगा 5B is equal to a, zero हो रिकल कर आएगा इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो magnet है जो अंदर रखी हुई magnet है, इसके दो pole है, दो pole है, north pole और south pole, जितना निकल रहा है, magnetic flux इतना आ भी रहा है, तो जितना निकलेगा उतना आएगा, it means, दो pole है, magnet के, दूसरी बात ये है कि जब दो pole है, तो monopole exist नहीं करेंगे, एक pole exist नहीं करेंगा, ठीक है, ये बाली बात भी है इस theorem indicate that isolated magnetic poles do not exist, or the magnetic poles always exist in pairs ठीक है, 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 अच्छा है, बहुत अच्छा है, हर्याना नहीं कोशन पूचा है, problem number 14, thank you so much, इसके consequences भी मैंने इसी कंदर बता दिये